तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोग के लिए उर्दू का क्लास ट्वेल्व का मॉडल सेट पेपर लाया हूँ। जैक, इस जैक ने उर्दू का मॉडल सेट तीन पेपर जारी किया है, तीनों इलेक्टिव है इलेक्टिव जिसका भी Urdu as a additional subject है, उसका यही तीनों सेट एग्ज़ाम में इसी से सवाल रहेंगे। तो आपको अच्छे से ये सेट कवर कर लेना है ताकि एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स आपके आ सकें। इसमें मैं एक बात ये भी बता दूं कि जैक ने जो तीन सेट जारी किया है उसमें तीनों में सभी के आंसर जैक ने पहले से ही बना के दे दिए, तो मैं आपको पढ़ के बता दूंगा और उससे उससे मुतालिक जितनी भी अहम जानकारियाँ मैं वो आपको फ़राहम कर दूंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें और ज़रूर लाइक करें। तो पहले पढ़ लेते हैं ज़रूरी हिदायत। सभी सवालात लाज़मी हैं। सवालात का सवालात की कुल तादाद चालीस है। हर एक सवाल के लिए एक नंबर कीमत दर्ज है। सभी सवालात के जवाबात के लिए चार मुतबादिल जवाब दिए गए हैं। इनमें से किसी एक का इंतख़ाब करें। गलत जवाब पर कोई नंबर नहीं काटा जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मुरासला को मुकालमा किसने बना दिया? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ए गालिब। गालिब अकबराबाद में सत्रह सौ सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में पैदा हुए थे। उनका पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब था। उनके उर्दू में जो है इसमें मकतूब निगारी में जैसा कि आप लोग पढ़े होंगे, उसके ख़तूत के जो मजमूए औद हिंदी मिर्ज़ा गालिब के ही है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है अकबराबाद, जिसे जदीद दौर में आगरा के नाम से जानते हैं। औद हिंदी किसके ख़तूत का मजमूआ है? जैसा कि मैंने पहले बताया, यह गालिब का ही है ख़तूत का मजमूआ। सैयद एहतशाम हुसैन की पैदाइश कहाँ हुई थी? सैयद एहतशाम हुसैन की पैदाइश आज़मगढ़ में हुई थी। इसने जो रतन नाथ सरशार की जो नॉवेल है फ़साना आज़ाद, इस पर तनकीद तनकीदी मज़मून इसने लिखा है, ख़ुदी एक मुताला।
तो आगे बढ़ते हैं। खोजी एक मुताला ज़ैल में से किस अदीब का तनक़ीदी मज़मून है? तो ऊपर मैंने बताया ये सैयद एहतशाम हुसैन का है। इस नावल को लिखा है रतननाथ सरसार ने, जो बहुत ही तवील नावल है। तनक़ीदी मज़ामीन उमराव जान अदा किसने लिखा है? तो इसका सही आंसर है खुर्शीदुल इस्लाम। उमराव जान अदा भी एक नावल है, लेकिन इस पर तनक़ीद करके खुर्शीदुल इस्लाम ने ये तनक़ीदी मज़ामीन उमराव जान अदा लिखा है। इसमें एक तवायफ़ की कहानी पेश की गई है। तवायफ़ जो फ़िरोज़ाबाद में पैदा हुई थी, उसे एक गुंडे ने अगवा करके उसे दूसरे जगह पे तवायफ़ खाने में बेच दिया था। तो आगे बढ़ते हैं। खुर्शीदुल इस्लाम की पैदाइश कब हुई थी? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी। उमराव जान अदा ज़ैल में से किसकी कहानी है? एक तवायफ़ की कहानी है ये, ऑप्शन सी। अफसाने लम्हे के मुसन्निफ़ कौन है? अफसाने लम्हे के मुसन्निफ़ है बलवंत सिंह। लम्हा एक मुख्तसर अफसाना है, इसे बलवंत सिंह ने लिखा है। कुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो कुर्रतुल ऐन हैदर ने फ़ोटोग्राफ़र जो मुख्तसर मुख्तसर अफसाना है उसे कुर्रतुल ऐन हैदर ने ही लिखा है। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, अलीगढ़ में ये पैदा हुई थी। अफसाना फ़ोटोग्राफ़र किसकी तसनीफ़ है? जैसा कि आपको पता है ये कुर्रतुल ऐन हैदर की तसनीफ़ है। इस आबाद खराबे में किस शायर की आप बीती दर्ज है? तो इसका सही आंसर है अख्तरुल ईमान। ये अख्तरुल ईमान की आप बीती है, जो बैलगाड़ी से जो रात को सफ़र करते हैं, ये वही वही आप बीती है। अख्तरुल ईमान की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो अख्तरुल ईमान की पैदाइश बिजनौर में हुई थी। हाली का असली नाम क्या है? हाली का असली नाम है अल्ताफ़ हुसैन हाली। हाली तखल्लुस है। हाली पानीपत में पैदा हुए थे। हाली की हाली की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो पानीपत, सी ऑप्शन। मुक़दमा शेर व शायरी किसकी तसनीफ़ है? ये हाली की तसनीफ़ है, मुक़दमा शेर व शायरी। गज़ल के लग़वी मायने क्या हैं? गज़ल के लग़वी मायने हैं औरतों से बातें करना या महबूब की बातें करना या औरतों की बात करना। तो इसका जो सही ऑप्शन है ये औरतों से बातें करना।
गज़ल में मतला, मक्ता, रदीफ़ और काफ़िया होता है। जो गज़ल का जो सबसे पहला शेर होता है जिसमें दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं उसे मतला कहते हैं और जो सबसे आखिरी शेर होता है जिसमें शायर अपना तख़ल्लुस इस्तेमाल करता है उसे मक्ता कहते हैं और रदीफ़ जो किसी गज़ल में जो बार बार रिपीट होने वाले अल्फाज हैं जो लास्ट में जो रिपीट होता है उसे मतला कहते हैं उसे रदीफ़ कहते हैं और रदीफ़ के जो पहले अल्फाज जो होते हैं उसे काफ़िया कहते हैं। तो गज़ल का सबसे खूबसूरत शेर क्या कहलाता है? तो मैंने बता दिया, ये बैतुल गज़ल। जज़बी का असल नाम क्या था? तो जज़बी का असल नाम जज़बी का जज़बी का असल नाम ए है मुइन अहसन, उन्नीस का ए। जानिसार अख्तर का असल नाम क्या था? तो इसका असल नाम सैयद जानिसार हुसैन रिजवी। हैयत के एतबार से नज़्म की कितनी किस्में होती है? तो नज़्म की चार किस्में होती हैं, आप लोगों को पता होगा। न, नज़्म आज़ाद, नज़्म पाबंद, नज़्म मुअर्रा और नज़्म मुसद्दस। तो नज़्म, अगला क्वेश्चन, नज़्म गोरे गरीबा के शायर कौन है? ये भी एक मशहूर नज़्म है। इसका सही ऑप्शन है सी, जावेद अख्तर। ऐसी नज़्म जिसके तमाम मिसरे वज़न के लिहाज से बराबर हो मगर काफ़िया की पाबंदी ना हो, उसे क्या कहते हैं? तो उसे नज़्म मुअर्रा कहते हैं। जानिसार अख्तर की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो जानिस जानिसार अख्तर की पैदाइश ग्वालियर में हुई थी। नज़्म के माने क्या होते हैं? नज़्म के जो माने हैं वो है मोती में पिरोना। अल्लामा इकबाल ने कौन सा पेशा इख्तियार किया था? अल्लामा इकबाल ने वकालत का पेशा इख्तियार किया था। अल्लामा इकबाल की पैदाइश सियालकोट में हुई थी अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में। अल्लामा अल्लामा इकबाल के तीन जो है मजमुए हैं, वो है बांगे दरा, बाले जिब्रील, जरब ज़रब कलीम। तो इससे भी बहुत ही अहम सवालात एग्ज़ाम में आता है, तो आप इसे भी ध्यान में रखिए। बांगे दरा किस शायर का शेरी मजमुआ है? तो ये इकबाल का शेरी मजमुआ है। अल्लामा अल्लामा इकबाल को हुकूमत बरतानिया ने कौन सा हुकूमत बरतानिया ने कौन सा ख़िताब अता किया था? तो इसका सही जो है वो है सर सर का ख़िताब अता किया था। अल्लामा अल्लामा जमील मजहरी की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो अल्लामा जमील मजहरी की पैदाइश अज़ीमाबाद में हुई थी। जमील मजहरी का असल नाम क्या था?
जमील मजहरी का असल नाम सैयद काजिम अली था। इब्तदाई दौर में प्रेमचंद किस नाम से लिखते थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है नवाब राय। ये पहले नवाब राय से लिखते थे और इनका जो असल नाम है वो है धनपत राय। ये लम्ही गांव, बनारस के लम्ही गांव में पैदा हुए थे अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। इनका जो नावल है बेवा, ये हमारे निसाब में शामिल है, तो इससे भी अहम सवालात आते हैं। बेवा, तो इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि बे बेवा क्या है, तो बेवा एक नावल है। प्रेमचंद का असल नाम क्या था? तो प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय। बेवा का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? तो इसका ताल्लुक़ नावल से है। यहूदी की लड़की का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? तो ये एक ड्रामा है, इसे लिखा है आगा हश्र काश्मीरी ने। यहाँ रोम और फ्रांस फ्रांस के रहने वालों के बीच ये ड्रामा है, जिसमें मार्कस और हन्ना मरकज़ी किरदार है। ड्रामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। मुकालमा किस नसरी सिन्फ़ का जुज़ू है? तो ये ड्रामा का ही जुज़ू है। नज़्म इर्तिक़ा के शायर हैं। नज़्म इर्तिक़ा ये किसका शायर है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये जमील मजहरी का, ये जमील जमील मजहरी की नज़्म मरहूम की याद में किसने, किसका लिखा हुआ इंशाइया है? ये पतरस बुखारी का इंशाइया है। इसमें साइकिल को मरहूम कहा गया है, जिसमें एक टूटी हुई साइकिल की हालात को पेश किया गया है। आग का दरिया किस सिन्फ़ की, किसकी तसनीफ़ करदा है? आग का दरिया कुर्रतुलैन हैदर की तसनीफ़ है। ये एक नावल है। मिर्ज़ा नौशा किस शायर का लक़ब है? तो ये गालिब का लक़ब है। लोग उन्हें मिर्ज़ा नौशा के नाम से ही जानते थे। तो चलिए मैं आपको इसका अगला सेट भी बना के दे देता हूँ। तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें।